हेलो गाइस, स्वागत है आपका Citizen Z चैनल पर। और आज आप देखने वाले हो 1979 में आई cult classic vampire mini series Salem's Lot का ब्रेकडाउन, जिसके डायरेक्टर हैं Tobe Hooper, Texas Chainsaw Massacre और पोल्टरगाइस्ट जैसी मूवीज के डायरेक्टर। ये मूवी बेस्ड है STEPHEN KING की सेम नाम की नॉवल पर जो आई थी 1975 में। ये आज तक बनी सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंशियल वैम्पायर मूवीज में से एक है, पॉप कल्चर में बहुत ज्यादा फेमस है। तो जो भी इसकी Legacy रही वो भी मैं आपको बताऊंगा और साथ में इस फिल्म से जुड़े जो भी अनसुने Facts हैं वो तो बताऊंगा ही। मिनी सीरीज के बारे में अगर आप नहीं जानते तो वो भी बता देता हूं। जैसे वेब सीरीज होती है कई सारे पार्ट्स में, वैसे ही टीवी के लिए बड़ी मूवीज बनाई जाती थी दो पार्ट्स में, वो होती थी मिनी सीरीज। जैसे ये मूवी तीन घंटे की है तो ये भी दो पार्ट्स में ही आई थी, ऐसे ही ओरिजिनल एट। तो इसे मैं दो वीडियोज में ही कवर करूंगा क्योंकि सब कुछ डिटेल्ड होने वाला है। Facts भी सेकंड वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए अब ज्यादा देर ना करते हुए जल्दी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है सिमी को ग्वाटेमाला के एक चर्च में, जहां पर हम देखते हैं बेन और मार्क को। वो दोनों अपनी बॉटल्स में होली वाटर भर रहे थे कि तभी अचानक बॉटल का होली वाटर ग्लो करने लगा और ये देखकर बेन बोलता है कि उन्होंने हमें फिर से ढूंढ लिया, यानी कि कोई इविल चीज इनके पीछे लगी है। लेकिन कब, कैसे और कहां से, ये जानने के लिए हमें जाना होगा दो साल पीछे। अब यहाँ पर मूवी का टाइटल कार्ड आता है जो बहुत ज़्यादा आइकॉनिक है, इंक्लूडिंग इसका फॉन्ट। ये क्रेडिट्स रात में शुरू होते हैं और ख़त्म होते होते पूरी रात ढलकर सुबह हो जाती है। इसमें जो घर हम देख रहे हैं वो सबसे मेन है, इसका नाम है मास्टन हाउस। खैर दो साल पहले बेन अपने होम टाउन Salems Lot में लौट गया था और ये टाउन मेन के अंदर है जिसमें STEPHEN KING की कई सारी नॉवेल्स और मूवीज बेस्ड होती हैं, जैसे कि कूजो और पेट सेमेटेरी। मूवी के हिसाब से पुराने टाइम में इस टाउन का नाम था जेरूसलेम स्लॉट, जिसे छोटा करके Salems Lot कर दिया। टाउन के बाहर पहाड़ी पर एक डरावना सा घर है, वही मास्टन हाउस। कई लोगों का मानना है कि ये घर इविल है क्योंकि इसमें कई ऐसे हादसे हो चुके हैं। बीस सालों से ये घर खाली पड़ा था, पर अभी हाल ही में इसमें कोई रहने आया है, उसका नाम है रिचर्ड स्ट्रेकर। वो अपने बिजनेस पार्टनर कर्ट बार्लो के साथ मिलकर इस टाउन में एक एंटिक शॉप खोलने वाला है और बार्लो अभी तक टाउन में नहीं पहुंचा। बेन जो है वो 10-11 साल की उम्र में इस टाउन से चला गया था। अब एक सक्सेसफुल राइटर बनने के बाद ये वापस लौटा है एक नई किताब लिखने के लिए और किताब ये लिख रहा है इसी घर के ऊपर। टाउन के अंदर जाने से पहले वो घर को देखने के लिए रुक गया और घर को देखकर उसके पसीने छूट रहे थे। तब स्ट्रेकर घर से बाहर निकला और बेन के ऊपर कोई ध्यान ना देकर अपनी वैम्पायरिक डिजाइन वाली कार में बैठकर वो सीधा टाउन की तरफ निकल गया। उसके पीछे बेन भी निकल गया और यहाँ बोर्ड देखकर हमें पता चला कि Salems Lot की पॉपुलेशन है 2013।
बेन टाउन के अंदर पहुंचता है तो हम देख पाते हैं कि एक अच्छा खासा डेवलप टाउन है और यहीं पर हम मार्क को भी देख पाते हैं जो कि इसी टाउन में रहता है। अब बेन ने अपनी कार स्ट्रेगर की दुकान के सामने रोकी क्योंकि स्ट्रेगर की दुकान के सामने है रियल एस्टेट वाले मिस्टर लैरी की दुकान। बेन ने जाकर लैरी से बात की कि मुझे मास्टन हाउस को रेंट पे लेना है। तब लैरी उसे बताता है कि वो घर तो बिक गया, मिस्टर स्ट्रेकर ने खरीद लिया और कोई घर भी खाली नहीं है, तो बेन को जाना होगा एवा मिलर के बोर्डिंग हाउस में। लैरी की असिस्टेंट बॉनी बेन को देखते ही उस पर फिदा हो गई, जबकि बॉनी पहले से मैरिड है और लैरी के साथ भी इसका अफेयर चल रहा है। बेन तो वहां से निकल गया, पर ऑफिसर पार्किंस की उस पर नजर थी क्योंकि वो टाउन में नया है। बेन के जाने के बाद लैरी स्ट्रेगर की दुकान में पहुंचा जो कि अभी सेटअप हो रही है। लैरी उससे मिस्टर बार्लो के बारे में पूछता है तो स्ट्रेगर कहता है कि वो जल्दी आएंगे, पूरा टाउन उनसे मिलकर खुश होगा। इधर बेन ने बोर्डिंग हाउस में रूम ले लिया और वहां की मालकिन एवा ने उसकी काफी हेल्प की। फिर बेन की मुलाकात हुई सूजन नाम की लड़की से जो कि बेन की बुक साथ लेकर बैठी थी, यानी वो पहले से बेन की फैन थी, तो बेन की बात आराम से बन गई। असल में बेन मैरिड था पर इसकी वाइफ एक कार एक्सीडेंट में मारी गई थी दो साल पहले। ये बात उसने सूजन को भी बता दी और दोनों का डिनर का प्लान बन गया क्योंकि सूजन भी सिंगल थी। इसके बाद रात में बेन फिर से मास्टन हाउस को देखने पहुंचा, लेकिन इस बार स्ट्रेगर ने उसे धप्पा कर दिया। हालांकि फिर भी ज्यादा कुछ वो बोला नहीं, बस गुड इवनिंग बोलकर चलता बना। पर इतना तो हमने देख लिया कि इस घर से बेन को डर लगता है। वहां से निकलकर बेन टाउन में पहुंचा तो ऑफिसर पार्किंस ने उसे फिर से देख लिया। वहीं दुकान से निकलते हुए लैरी और बॉनी रात गुजारने का प्लान बना रहे थे और उनकी सारी बातें सुन रहा था वीजल नाम का आदमी जो कि एवा का एक्स हस्बैंड है, जिसके बोर्डिंग हाउस में बेन रुका है। कई सारे कैरेक्टर्स हैं पर छोटा सा टाउन है तो सभी आपस में कनेक्टेड हैं। थोड़ी देर में आप सबको जान जाओगे। और वीजल को यह नाम टाउन वालों ने दिया है क्योंकि इसका मेन काम है जासूसी करना। तो ऑफिसर पार्किंस ने बेन की जासूसी का काम भी उसे दे दिया। इसी बीच बेन कब्रिस्तान के सामने से गुजरता है तो वहां पर वो देखता है कब्रिस्तान के केयर टेकर माइक को, और माइक का डॉग बेन के ऊपर भौंकने लगा और इस डॉग का नाम है फेथफुल। उधर बॉनी अपने घर पहुंची तो हम उसके हस्बैंड कली को देख पाए, जो कली कहीं बाहर जाने वाला है, तभी तो ये लैरी के साथ मिलकर प्लान्स बना रही है। बॉनी काफी खुश नजर आ रही थी जबकि कली एकदम सीरियस था। वो बियर के बाद बियर गटक रहा था, यानी कुछ तो दबा रहा है। इधर पूरे टाउन को पार करने के बाद बेन सूजन के घर पहुंचा डिनर के लिए। सूजन के पेरेंट्स हैं एन और डॉक्टर बिल। बिल को बेन काफी पसंद आया जबकि एन के विचार अभी बने नहीं, दोनों में थोड़ी एन बेन भी हो गई। इसी बीच वीजल बेन के रूम में पहुंच गया पर एवा ने उसे पकड़ लिया। वीजल देख रहा था कि आखिर बेन लिख क्या रहा है। फिर दोनों ने साथ मिलकर देखा कि बेन लिख रहा है एक बॉय और एक हाउस के बारे में। उसकी स्टोरी में बॉय वो खुद है और हाउस है मास्टन हाउस, यानी कि बचपन में उसके साथ कुछ तो हुआ था जिस वजह से वो टाउन छोड़कर गया था। इधर डिनर के बाद बेन और सूजन ड्राइव पर निकल पड़े, जिस बीच सूजन ने बेन को अपने एक्स बॉयफ्रेंड नेड के बारे में बताया जो कि फिलहाल टाउन में ही एक प्लम्बर है। फिर बेन भी बता देता है कि मैं मास्टन हाउस के बारे में लिख रहा हूँ और इसके बाद लेक पर जाकर दोनों का थोड़ा रोमांस चला।
अगली सुबह बैन अपने काम पर लग गया, लेकिन कुछ खास वो नहीं लिख पा रहा था और मेन बात यह है कि उसकी विंडो से मास्टन हाउस साफ साफ दिखाई देता है, तो उसका ध्यान पूरे टाइम वहीं पर रहता है। घर से निकलकर वो स्कूल में पहुंचा जहां पर मार्क का प्ले चल रहा था। वहां पर वो अपने पुराने टीचर मिस्टर बर्ग से मिला और रात को उसने दोबारा मिलने का प्लान फिक्स कर लिया। इसी बीच स्ट्रेकर काफी नर्वस होता हुआ अपनी शॉप पर पहुंचा क्योंकि आज इसके लिए काफी बड़ा दिन है। उसने लैरी को बुलाकर उसे बोला कि आज रात मैं टाउन से बाहर जा रहा हूं तो तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। एक ट्रक लेकर दो आदमियों को पोर्टलैंड डॉक भेज देना, वहां से मेरा कुछ सामान लाना है। वो सामान लाकर मास्टन हाउस के बेसमेंट में रख देंगे जिसका दरवाजा घर के बाहर से भी है। और ध्यान रहे सामान रखकर सारे दरवाजे अच्छे से लॉक करके ही वापस आना है, बस इतना काम है। ये काम लैरी ने दे दिया बॉनी के हस्बैंड कली को, पर कली को भी आज एक जरूरी काम करना है, इसलिए वो पहुंचा कब्रिस्तान के केयर टेकर माइक के पास उसे ये ऑफर देने, और वो मान भी गया। असल में आज रात कली लैरी और बॉनी को रंगे हाथ पकड़ने वाला है। इसने वीजल को उन दोनों की जासूसी पे लगा रखा था, इसलिए ये पहले से उन दोनों की प्लानिंग के बारे में जानता है जिसे आज रात ये फेल करेगा। इसी बीच स्कूल के बाहर बेन को सूजन मिल गई और साथ में उसका एक्स बॉयफ्रेंड नेड भी, जो कि उनके ऊपर ही नजर रख रहा था। सूजन ने अकेले में जाकर उससे बात की और उसे वहां से भेज दिया, पर वो काफी गुस्से में गया। इधर कली, बॉनी और लैरी को ऐसा दिखा रहा था जैसे वो ट्रक लेकर जा रहा है, अब कल सुबह वापस आएगा ताकि ये दोनों आराम से अपना कार्यक्रम कर सकें। जाते जाते वो ऑफिसर पार्किंस को भी बता गया कि मैं स्ट्रेकर का सामान लेने जा रहा हूँ, और उसके जाते ही स्ट्रेकर भी दुकान बंद करके निकल गया। पर कली पहुंचा सीधा माइक के पास जो कि नेड को लेकर तैयार खड़ा था। वो दोनों उसका ट्रक लेकर डॉग्स की तरफ चल पड़े और फेथफुल लगातार भौंके जा रहा था, जिससे कली तो परेशान हो गया। पर अचानक से फेथफुल की आवाज बंद हो गई तो घबरा कर कली ने अपने घर वाली गली पकड़ ली और हम देख पाए कि फेथफुल को किसी ने मार डाला। इधर बेन एक बार में पहुंचा मिस्टर बॉक्स से मिलने और वहां पर वीजल पहले से मौजूद था उसकी जासूसी के लिए। कहना पड़ेगा काम तो अच्छा करता है। उधर ये दोनों भी डॉग पर पहुंच चुके थे और जो सामान इन्हें लाना था वो थी एक बड़ी सी क्रेट जो काफी कोल्ड थी। उसे ट्रक में डालकर वो वापस चल दिए, पर रास्ते में वो क्रेट अपने आप आगे आती जा रही थी और उसे देखने के चक्कर में इनका एक्सीडेंट हो जाता, वो तो किस्मत से दोनों बच गए, पर माहौल काफी ठंडा हो चुका था। इसी बीच हम मार्क को देखते हैं जो कि अपने प्ले की रिहर्सल कर रहा था और इसकी लाइन से हमें पता चलता है कि 1951 में पुरानी मिल के अंदर आग लग गई थी जो फैलते हुए मास्टन हाउस तक पहुंच गई थी। फिर हवाओं से वो आग पूरे टाउन में फैल गई। मार्क का रूम देखकर पता चलता है कि ये हॉरर मूवीज का फैन है, स्पेशली मॉन्स्टर्स का। इसके अलावा बैन और इसके बीच में एक चीज कॉमन है कि दोनों का सब्जेक्ट है मास्टन हाउस। मिस्टर बर्ग का कहना है कि मार्क छोटा बैन है, बैन भी बचपन में ऐसा ही था, इसने भी अपने प्ले में मास्टन हाउस को ही यूज किया था। असल में इसकी आंटी उस घर में काम करती थी जिसके साथ ये बचपन में रहता था और तब उस घर का मालिक था ह्यूबी मास्टन, उसी के नाम पर घर का नाम पड़ा मास्टन हाउस। एक बार बैन को उस घर में जाने का डेयर मिला था तो ये गया भी था और उसी दिन से इसके दिल में उस घर का खौफ बैठ गया क्योंकि घर के अंदर इसने हुबी मास्टन को देखा था, वो भी फांसी पर लटके हुए। तब तक तो फिर भी ठीक था, पर इसके जाते ही उसने आंखें खोलकर इसकी तरफ देखा, यानी कि वो हुबी का भूत था इसके मुताबिक। बस फिर ये उल्टे पैर उस घर से भागा और फिर दोबारा कभी अंदर नहीं गया। तभी से वो घर इसे फैसिनेट करता है। इसका मानना है कि वो घर जब बना था तभी से इविल है। उसे बनाया था जोशुआ वॉगन ने, जिसने बाद में उसी घर के अंदर अपनी वाइफ और सर्वेंट को मार डाला था, फिर खुद भी फांसी लगाकर मर गया था। उसके बाद घर में रहने आया था हुबी मास्टन। उसकी वाइफ और बहन भी रहस्यमय तरीके से मारी गई थी और जब वो इस घर में रहने आया तब से टाउन के जवान लड़के गायब होने लगे। हुबी उन्हें किडनैप करके मार देता था, ऐसा उस पर इल्जाम है। फिर हुबी ने भी अपनी जान ले ली थी। अब उस घर में रहने आया स्ट्रेकर और साथ में कोई मिस्टर बार्लो, जिसे किसी ने अब तक देखा ही नहीं, बस उसका नाम सुना है। तो बेन का मानना है कि वो इविल हाउस इविल लोगों को अट्रैक्ट करता है, पर अगर सच में ऐसा है तो उस इविल हाउस ने इसे क्यों अट्रैक्ट किया? माहौल बन रहा है, अब जरा टिक के बैठ जाओ। उधर मार्क के घर दो भाई रिहर्सल के लिए आए थे, रल्फी और डैनी। और यहाँ आप देख सकते हो कि मार्क फ्रैंकेनस्टाइन का कितना बड़ा फैन है। खैर वो दोनों भाई अपने घर के लिए निकल गए, लेकिन रास्ते में उन्होंने जंगल वाला शॉर्टकट ले लिया। तभी अचानक बहुत तेज हवा चलने लगी जिसमें दोनों भाई अलग हो गए और इसी का फायदा उठाकर किसी ने रैल्फी को दबोच लिया। इधर ये दोनों ट्रक लेकर मास्टन हाउस पहुंच चुके थे और क्रेट को बेसमेंट के अंदर रखने के बाद नेड उसे खोल कर देखना चाह रहा था कि आखिर अंदर है क्या जो ये क्रेट इतनी कोल्ड है। पर तभी ऊपर से किसी के चलने की आवाज आई, इसलिए ये दोनों लॉक वॉक सब फेंक कर जल्दी से वहां से निकल गए, जबकि साफ साफ बोला गया था कि सारे दरवाजे लॉक करके जाना। फिर माइक कब्रिस्तान पहुंचा पर उसका डॉग उसे मिला नहीं। इतने में डैनी भी अपने घर पहुंच चुका था पर रैल्फी का उसे कुछ नहीं पता। और उधर स्ट्रेगर भी अपने घर पहुंच चुका था, लेकिन बेसमेंट में जाते ही वो देखता है कि क्रेट के चीथड़े हो चुके थे। स्ट्रेगर अपने साथ एक काला पैकेज लाया था जिसके अंदर था रैल्फी। इससे साफ हो गया कि माइक के डॉग को भी इसी ने मारा और इस क्रेट के अंदर क्या था वो भी जल्दी साफ हो जाएगा। उधर लैरी बॉनी के पास पहुंच चुका था और कली तो कब से उसी का वेट कर रहा था। एक शॉटगन लेकर उसने दोनों को धप्पा कर दिया और शॉटगन देखते ही बॉनी पलट गई। वो बोलने लगी कि ये मेरे साथ जबरदस्ती कर रहा था। तब कली ने लैरी के फेस पर शॉटगन पॉइंट करके ट्रिगर दबा दिया, लेकिन शॉटगन खाली थी। फिर भी लैरी ने सबक सीख लिया। वो जल्दी से बाहर भागा, लेकिन बाहर जाते ही एक मॉन्स्ट्रस हाथ ने उसे दबोच लिया। फिर कली ने बॉनी को पीटा। इसी बीच बेन और सूजन अपना लेक पर एंजॉय कर रहे थे, तभी उन्हें दो गाड़ियों की आवाज आई। उन्होंने जाकर देखा कि लैरी अपनी कार में बैठा था, पर जब पास से देखा तो पता चला कि लैरी तो डर था, यानी कोई इसकी लाश को ठिकाने लगा कर गया। उधर डैनी अपने रूम में सो रहा था, पर उसे काफी बुरे सपने आ रहे थे। तभी अचानक उसकी विंडो पर कोहरा छा गया और उस कोहरे में से तैरते हुए उसकी विंडो पर पहुंचा रैल्फी, जिसका हुलिया पूरी तरह भयानक हो चुका था। हवा में तैरते हुए वो विंडो पर स्क्रैच करने लगा और उसके फेस पर एक अजीब सी क्रीपी स्माइल थी। ये सीन हॉरर मूवी हिस्ट्री के सबसे स्केरी सीन्स में से एक है। इसने लाखों लोगों की नींदें उड़ा के रख दी थी और आज तक भी ये उतना ही इफेक्टिव है। लोगों ने रात में विंडो की तरफ देखना ही छोड़ दिया था, पर्दे लगाकर सोने लगे थे। आप खुद ही सोचो, जिसने भी रात में ये सीन टीवी पर देखा होगा उसका क्या हाल हुआ होगा। अभी तक मूवी एकदम स्लो जा रही थी, पर अब ये नहीं रुकने वाली। डैनी ने अपना भाई समझकर उसे अंदर ले लिया, पर जब वो तैरते हुए अंदर आया तब हमने देखा कि वो एक वैम्पायर बन चुका है। यह सेवेंटीज का हॉरर एकदम चिलिंग।
उधर ऑफिसर पार्किंस लेक पर पहुंचा और बेन ने उसे सब कुछ बता दिया। मेन बात यह है कि लैरी की कार में उसके कपड़े भी थे जो कि होने चाहिए थे कली के घर में। इससे साफ हो गया कि जब लैरी कली के घर से बाहर निकला था तब किसी ने उस पर अटैक किया और उसे मारकर वहीं पर छोड़ गया। फिर जब कली ने लैरी की लाश देखी होगी तो वो डर के मारे लाश को यहाँ पर छोड़कर चला गया। लैरी की कार को टो करके लाया होगा क्योंकि उसके पास एक छोटा ट्रक भी है। खैर बेन सूजन को उसके घर छोड़ने गया तब सूजन का डैड हॉस्पिटल जा रहा था क्योंकि डैनी अचानक से बेहोश हो गया। एक ही रात में इतना सब हो रहा है, रैल्फी, लैरी और अब डैनी। छोटा सा टाउन डिस्टर्ब हो चुका है। उधर हॉस्पिटल जाकर डॉक्टर बिल डैनी के पेरेंट्स हेनरी और मार्जरी से मिला और डैनी को अचानक क्या हुआ वो पता नहीं चल पा रहा, इसलिए अभी उसे हॉस्पिटल में ही रुकना होगा। अगली सुबह माइक को अपने डॉग की लाश भी मिल गई और जिस ग्रेव पर यह मरा पड़ा है वो है हुबी मास्टन की, वही इविल आदमी जिसके नाम पर मास्टन हाउस का नाम पड़ा। तो क्या ये डॉग हुबी को भेंट चढ़ाया गया? इसके मरने के बाद ही असली केओस स्टार्ट हुआ है। इसी बीच टाउन के लोग पुलिस के साथ मिलकर जंगल को छानने में लगे हुए थे रैल्फी के लिए। तभी बेन को एक झाड़ी में अटका हुआ ब्लैक कपड़ा मिला और ब्लैक सूट कौन पहनता है? स्ट्रेकर। ऑफिसर पार्किंस सीधा स्ट्रेकर के पास पहुंचा और जाते ही उसका शक डबल हो गया क्योंकि आज स्ट्रेकर ने ब्लैक सूट नहीं पहना। पार्किंस ने पूछ लिया कि तुम्हारा ब्लैक सूट कहां पर है, तो स्ट्रेकर बताता है कि मेरे पास दो हैं और दोनों घर पर हैं, मैं कल लाके दिखा दूंगा। पार्किंस भी मान गया, पर ये तो कोई बात नहीं बनी। दो सूट इसने बताए हैं, क्या पता इसके पास तीन हो या चार हो, दो सही वाले ये लाके दिखा देगा, इसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं। इधर बेन डॉक्टर बिल से बात कर रहा था तो डॉक्टर उसे बताता है कि लैरी की मौत हार्ट अटैक की वजह से हुई, दहशत के मारे वो मारा गया। और जहां तक डैनी का सवाल है उसके अंदर रातों रात खून की कमी हो गई, वो तो हमें पता ही है क्योंकि उसका भाई पी गया। अब बेन और सूजन फिर से घूमने जा रहे थे तो बिल बेन को सलाह देता है कि रात भर लेक पर जाकर बैठे रहते हो, थोड़ा ख्याल कर लो, मेरी भी कोई इज्जत है। रात होते ही डैनी की विंडो पर फिर से कोहरा छा गया, इस बार हॉस्पिटल वाली में। फिर रैल्फी आया तो डैनी ने उसे फिर से अंदर ले लिया और ऐसा लग रहा था जैसे डैनी उसके वश में था। इस बार रैल्फी ने सारा खून पी लिया और ये बाइटिंग सीन देखो, रिवर्स में है इसलिए इतना इफेक्टिव लग रहा है। अगली सुबह डैनी मरा हुआ मिला जिससे दहशत और ज्यादा फैल गई। इधर स्ट्रेकर ने सूट्स लाकर पार्किंस को दे दिए, लेकिन वो दोनों एकदम साफ थे और ये तो होना ही था। इसी बीच हम देखते हैं कि कली और बॉनी टाउन छोड़कर जा रहे हैं उसी छोटे वाले ट्रक में जिससे लैरी की कार को ठिकाने लगाया होगा। ऑब्जर्वेशन की बात है, वरना ज्यादातर लोग यही मानते हैं कि स्ट्रेकर ने किया होगा। फिर उन दोनों को ज्यादा देखकर स्ट्रेकर थोड़ा हड़बड़ा गया क्योंकि दो शिकार हाथ से निकल गए। अब जल्दी शॉप की ओपनिंग करनी होगी वरना क्या पता और भी निकल जाएं। उधर बेन जाकर सूजन से मिलता है तो सूजन उसे बताती है कि मैं दो दिन के लिए बाहर जा रही हूँ जॉब इंटरव्यू के लिए। वो चाहती है कि बेन भी उसके साथ चले पर वो नहीं जा सकता, उसे डैनी के फ्यूनरल में जाना है और STEPHEN KING इनकी सारी बातें सुन रहे हैं। खैर अगले दिन डैनी का फ्यूनरल हुआ जिसमें हम फादर कैलहन को पहली बार देख पाए। अचानक डैनी की माँ बेहोश हो गई और आसमान में काले बादल छा गए, सूरज उनमें छुप गया फ्यूनरल के बाद सब वापस चले गए, बचा था सिर्फ माइक जिसे कॉफिन को दफनाना था। और अचानक काफी तेज हवा चलने लगी जिसमें सारी मिट्टी उड़ रही थी। तभी माइक ने कॉफिन की तरफ देखा और देखते ही वो सुन हो गया। वो सीधा कॉफिन के ऊपर कूद पड़ा और जैसे ही उसने कॉफिन खोला हम समझ गए कि इसने ऐसा क्यों किया। कॉफिन के अंदर से डैनी ने इसे वश में कर लिया था क्योंकि अब वो बन चुका है एक वैम्पायर। सूरज छुपा हुआ है इसलिए ये जल भी नहीं रहा। उसने सीधा दांत गड़ाकर माइक का खून भी निचोड़ लिया जितनी उसे भूख थी। उधर बेन घर जाकर सूजन से बात कर रहा था, तब एवा आकर उसे बताती है कि नेड आया था और वो बोल कर गया है कि सूजन से दूर हट जा वरना तुझे फिक्स कर दूंगा। फिर रात में मार्क अपने रूम में कुछ मास्टर फिगर्स बना रहा था, तभी उसका डैड उसके पास आता है तो लगे हाथ मार्क उसे एक ट्रिक दिखाता है हथकड़ियों से फ्री होने वाली। कहीं ये टॉम सवीनी का बचपन तो नहीं। उधर पार्किस ने एफबीआई से थोड़ी जानकारी निकलवाई जिससे पता चला कि स्ट्रेकर इंग्लैंड से है, बार्लो जर्मनी से और बेन तो यही का है, पर तीनों के रिकॉर्ड्स क्लीन है। इसी बीच बेन जाकर मिस्टर बर्क से मिला और तभी उनके पास आ गया माइक जिसकी हालत काफी खराब थी, खून की कमी है ना। उसकी बातों से पता चल रहा था कि वश में होने के बाद का उसे कुछ भी याद नहीं। और कल रात इसने एक सपना भी देखा था जिसमें कोई इसकी विंडो पर आया था तो इसने विंडो खोलकर उसे अंदर ले लिया था, यानी वो सपना नहीं था। डैनी दो बार इसका खून पी चुका है, अब शायद आखिरी बार होगा। उधर मार्क आराम से सो रहा था तभी उसकी विंडो पर कोहरा छा गया। उससे मिलने आया था डैनी, पर क्योंकि मार्क एक हॉरर मूवी फैन है इसलिए कभी मार नहीं खा सकता। उसने क्रॉस दिखाकर डैनी को उल्टा भगा दिया। इधर माइक को मिस्टर बर्क अपने घर ले गया था और वहां पर वो देखता है कि माइक की गर्दन पर दो छेद थे, साथ ही विंडो भी ओपन थी जिसे बर्क ने बंद करके लॉक कर दिया। फिर जब बर्क सोने गया तो उसे भी बुरे सपनों ने परेशान किया। आखिर में सुबह चार बजे उसने बेन को फोन करके बुलाया और बोला कि साथ में एक क्रॉस भी लाना। बेन उसके घर पहुंचा तो देखा कि माइक मर चुका था, विंडो फिर से ओपन थी और माइक की गर्दन से वो दो छेद गायब थे। अब इन दोनों को शक हो गया कि शायद ये किसी वैम्पायर का काम है, पर ये बाकी सबको बताए कैसे, सब इन्हें पागल समझेंगे। उन्होंने पार्किंस और डॉक्टर बेल को बुलाया, फिर अकेले में डॉक्टर बेल को सब कुछ समझाया कि जल्दी बहुत सारे लोग बीमार पड़ने वाले हैं, वो वीक फील करेंगे और उन्हें बुरे सपने आएंगे, इसे रोकने के लिए कुछ करना होगा। और सबसे पहला नाम जो इनकी लिस्ट पर है वो है स्ट्रेकर, जिसकी शॉप की आज ओपनिंग है। बेन उसकी शॉप पर पहुंचा जहां पर मार्क और उसकी मॉम भी मौजूद थे। अब इतने छोटे से टाउन में एक एंटिक शॉप खोलने का रीजन तो समझ में आता नहीं क्योंकि सारा सामान लोगों के बजट के बाहर था। बेन अंदर एंटर हुआ और मार्क बाहर निकला। अब तक इन दोनों की आपस में कोई बात नहीं हुई और आज बेन ने स्ट्रेकर से बात की, घर का इतिहास उसे बताया जिसे सुनकर स्ट्रेकर कोई खास हैरान नहीं हुआ। फिर बेन वापस घर पहुंचा और पहुंचते नेड ने उसे फिक्स कर दिया, जिसके बाद बेन पहुंचा हॉस्पिटल में और नेड पहुंचा लॉकअप में। बेन को ये रात हॉस्पिटल में ही बितानी होगी। इसी बीच बर्क वैम्पायर्स के ऊपर पूरी पढ़ाई कर रहा था कि तभी ऊपर से कुछ आवाज आई। उसने जाकर देखा तो ऊपर उसे मिला माइक एज अ वैम्पायर। अपनी चमकती आंखों से वो बर्क को वश में करना चाह रहा था, पर बर्क के पास क्रॉस था। क्रॉस दिखाकर उसने माइक को भगा दिया, लेकिन इसके बाद उसे भी दिल का दौरा पड़ने लगा। अब आप सोचोगे कि माइक इसके घर के अंदर कैसे आ गया, वैम्पायर तो बिना इनवाइट किए नहीं आ सकते, पर इनवाइट इसने किया तो था।
रात रुकने के लिए। तब माइक वैम्पायर बनने की आधी स्टेज पर पहुंचा हुआ था, फिर इसी रूम में वो मर गया था, इसलिए आराम से आ गया। इधर नेड लॉकअप के अंदर सोया हुआ था, तभी उसके पास आता है मूवी का सबसे मेन वैम्पायर मिस्टर बार्लो। अब जाकर इसके दर्शन हुए। ये एक एंशिएंट वैम्पायर है जो टाउन के टाउन बर्बाद कर देता है। उस क्रेट के अंदर यही आया था और इसके आने के बाद से टाउन में क्या हो रहा है वो हमारे सामने है। इसके आने से पहले स्ट्रेकर पूरी तैयारी कर देता है ताकि ये आकर आराम से अपना काम कर पाए। इसने रैल्फी का खून पीकर उसे वैम्पायर बनाया, फिर रैल्फी ने सेम काम आगे बढ़ाया। ऐसे ही इसकी एक पूरी फौज बन जाएगी जो इसी के इशारों पे काम करेगी। साथ साथ ये भी शिकार करता रहेगा जैसे अभी किया नेड का। तो ये प्लेग पूरे टाउन में फैलने वाला है। अब Salems Lot का क्या होगा वो हम देखेंगे अगले पार्ट में। अभी बहुत कुछ होने वाला है और नेक्स्ट वीडियो में Facts भी होंगे, साथ ही इसकी Legacy और फ्रेंचाइज का फ्यूचर भी। तो जितना तगड़ा रिस्पॉन्स होगा उतनी जल्दी वीडियो आएगी। तो एक लाइक और कमेंट जरूर कर देना। मैं आपसे मिलूंगा अगले पार्ट के साथ, तब तक के लिए सबको बाय।